तीसरी चा विद्यार्थे नमाजा नमस्कार आज आम पन टेस्ट बुक मदला तुमझा टेस्ट बुक मदला फोर्थ लेसन आहे तो घेणा रहोत तो तुम्ही टेस्ट बुक काड़ा आणि पेज नमबर ट्वेंटी आहे तो ते पन बगाईचा है एकी से बढ़ एकी मनझे का है एकी मनझे यूनिटी आणि बढ़ मनझे स्ट्रेंड ताकट शक्ती होती है न वो तो एक सच जब हम लोग रहते हैं सब तो तीस्ट्रेंद अपली महतवाची असते बहुत इंपोर्टन्ट है तो यह हम लोगोंने लेसन इंग्लिश में पढ़ा होगा आप लोगोंने पढ़ा होगा यह तो आज मराठी में सिखेंगे मराठी चिक्विया चला अपन एक लाहान से गाव होते बहुत एक छोटा सा गाव था आणि पेंसिल थेवाईची यह बरोबर तो पेंसिल से हम लोग हाड़वर्ट जो है वो टिक करके मैं दूंगी और आपको वो फाइफाइट टाइम्स लिखनी है त्या गावाजब एक घनदाट अरण्य होते डेंस मंजे घनदाट मंजे बहुत सारे पेड या ग्रीनरी बहुत सारी होते है न तो तेला घनदाट मंटो तेला डैश करा अरण्य मंजे जंगल जंगल था एक तिथे वेगवेगए पक्षी आनन्दाने से हैपीली सब लोग बर्ड्स थे वो हैपीली रहते थी ते थवया थवया ने उड़त असत थवया थवया ने मिन्स ग्रूप बनाके देखो आपने देखा है कभी स्काय में कि वो ग्रूप ब अपने त्याला बर्ड्स का थवा मंडो थवया थवया ने तुम्ही डैश करा एक दा ते दाने टिपने सथी निगाले अभी ग्रेंस जो मिलते है वो खाने के लिए वो निकल पड़े त्याना एका ठीकानी भरपूर दाने दीजली एक जगा थी वहाँ पे उनको बहुत सार ग्रेंस वहाँ पे छोटे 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 दीखे भरपूर भरपूर मंजे खूप पुशकल मोर तर त्याला डैश करा भरपूर ला दाने टिपने सथी पक्षान चा थवा खाली उतरला अभी नीचे दिखाई दिए उनको सब प्रोपर ग्रेंस तो उन्होंने क्या क्या सब पूरे ऐसे नीचे आके दाने टे टिपाईल लगले खाली उतरला तो थवा ते दाने एका पार्ध्याने जाल्यावर टाकले होते अतकाई जलो पहले जाली थी और उसके उपर पार्ध्याने ला डैश करा पार्ध्याने मंजे हंटर जो शिकारी था उसने क्या किया था वो ग्रेन जान बुचकर जाली के उपर डाले थेल जालया वरला पन डैश करा बाजूलाद जाडा जवल पार्धी उभावता अभी वो देखो नीचे एक पिचर दिखाया दिया है पिचे वो खड़ा है और देखो सब जो कबुतर है जो पक्षी है ते दाने टिपता है बगा सग दिसता एतना चला पुड़े कोरिया त्याने पक्षान दाने खाताना पाहिली त्याला फार आनंद जाला आता उसको क्या लगा कि अरे वा अभी इतने सारे बर्ड्स आगे और उनका मैं अभी शिकार करूंगा तो वो बहुत खुश हो गया कि चलो आज तो शिकार मिल जाए तो त्याला फार आनंद जाला उसको वो बहुत हैपी हो गया पक्षानी दाने टिपून जाले अनंतर उड़ने चा प्रैप न केला अभी वो ट्राइ कर रहे थे कि चलो अभी खाके हो गया अभी फ्लाइ करेंगे लेकिन क्या हुआ बहुत ट्राइ करने के बाद उनको जमी नहीं रहता, क्यों नहीं जम रहता, पंड तया ना उड़ता यही ना, करन ते जाल्यात अडखले होते, उनके जो पैर है, वो फस गये थे वो जाली में, मग तयानी एक युकती के लिए, अभी उन्होंने के बर्ड्स पूरे जो है, उन्होंने क्या-क्या दिमाग लगाय अपना, और आइडिया किया, युकती ला डैश करा, आणि इथे वर्तिये ना, दाले टिपुन जाले नंता उड़ने चा प्रयतन ला डैश करा, प्रयतन को डैश करो, ओके? युकती के लिए, आइडिया किया, उन्होंने क्या-क्या, ते सगले मिलून जाला सह उड़ाले, ते पाहून पार्द्याला खुप आश्यरे वटले, देखो, अभी उपर दिखाए दिये रहे, पिचर, वो सब जाली लेके, पूरा एक साथ, उन्होंने क्या-क्या, वो जाल यह मंजे नवल वाटल सर्प्राइज वाटल दला बाप्रे ऐसे कैसे उन्होंने इतना यह किया बर्ड ने एक टा पक्षी जाड़े गहुन उडू शकला नसता मन्स एक जो पक्षी है बर्ड है वो नहीं वो ट्राइमार रहा था वो इतना जाला हेवी है तो वो कैसे उड़ प सगला पक्षानी मिलून प्रयतन केला ट्राइमारा और उन्होंने एक साथ लेके जाली के साथ उड़ान भरी मनून ते उडू शकली या गोश्टी तून एकी चे बल्ड मन्जे यूनिटी ज़ स्ट्रेंद कसे महत्वाचे अस्ते ते कर ले मन्जे आपन हम लोग ऑल्लेज एक साथ रहना है किसी से भी कभी भी जगडा मत करो और एक साथ हमेशा अभी स्कूल में आप आते हो आपका ग्रूप रहता है उनके साथ चलता रहता है जगडा चलता रहते हैं लेकिन हमेशा एक साथ रहना है जो भी हम लोग एक साथ मिल के काम जो करते हैं वो हमेशा सक्स होता है हमेशा साथ में रहना है किसी से जगडा नहीं करना है तो unity is a strength always मतलब हमेशा किसी भी मुश्किल में हम लोग आगे बढ़ सकते हैं एक साथ अगर रहेंगे तो तो ये इसका मतलब ये है एकी से बढ़ आता तुमी तुमाला मी दिलेला है कितने दो चार कितने जादा न ये आप 5-5 टाइम्स लिखो मैं आपको notebook and test workbook जो है उसमें आपको लिखके दूंगी आप अच्छे आपके handwriting में लिखना है ठीके नमस्कार